डाक सर्किल से परिशान है? ये बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है जैसे जिनेटिक्स, लाइफस्टाइल और एजिंग तो यहां कुछ बेस्ट होम रेमिडीज है डाक सर्किल से छुटतारा पाने के दिए जो आपके किचिन में मौजूद है ये यलो स्पाइस बहुत कुछ करती है खाने में रंग देने के अलावा एक टेबिल स्पून हल्दी और कुछ बूंदे दूद के लिए और एक ठिक पेस्ट पनाएं इसे आखों के नीचे 10 से 15 मिनिट के लिए लगाएं और फिर धो लें हल्दी की अंटी इंफ्लामेटरी प्रॉपरिटीज मिल्क के लाक्टिक असिट के साथ मिलकर पिग्मेंटेशन और पफिनेस कम करेगी डाख सिर्किल्स के लिए पार्सली बहुत काम का है कुछ पार्सली मौटर में ले और एक फाइन पेस्ट बनाए इसके बाद मौटर में गरम पानी डाले पॉट इन पाट डिप करे और गुडनेस सोख होने दे आखों के नीचे 10-15 मिनिट के लिए रहने दे और पाए ब्राइट अंडर आइस पार्सली डाख स्पोट्स कम करता है वही आंटी ओक्सिदेंस, पफिनेस और अंडर आइ बैक्स कम करती है बहुत से लोग एक दिन भी बिना कैफीन के नहीं रह सकते डार्क सर्कल्स फील दे सेम क्विक फिक्स के लिए एक बोल में 2 टेबल स्पून इंस्टिन कॉफी और 1 टेबल स्पून पटेटो जूस लें हनी डिजल करें पेस्ट पर आखों के नीचे 10-15 मिनिट के लिए लगाएं और मैजिक देखें कैफीन में आंटी ओक्सिदेंस है और इसमें अबिलिटी है ब्लट सर्कुलेशन बढ़ाने की ये अपलाइड एरिया में कॉलेजन प्रडक्शन इंक्रीज करता है वहीं पटेटो जूस पिग्मेंटेशन रिड्यूस करता है और हनी स्किन को सौफ्ट और नरिश करती है रोज वाटर मोस्ट ट्रेज़र ब्यूटी इंग्रीडियन्स में से एक है ये स्किन रिजूविनेशन और पफी डार्क अंडर आइस के लिए फाइदेमंद है बोल में एक केबिल स्पून रोज वाटर ले और एक केबिल स्पून धंडा मिल्क ले मिक्स करे और बोल में दो कॉटन पैट्स सोप करे पैट्स को आखो पर लगाए और 20 मिनिट रहने दे मिल्क की लाक्टिक असिड अंडर आइ की डिसकलरेशन कम करती है आलू विटिमिन B और C का अच्छा सोर्स है जो प्रीमेचॉर एजिंग प्रिवेंट करता है और डाक सिर्कल्स कम करता है एक छोटा आलू ग्रेट करे और मलमल क्लोथ में प्लेस करे बोल में जूस निकाले और स्टोर करे कॉटन पैट को जूस में सोक करे और अपने डाक सिर्कल्स पर लगाएं 15 मिनिट के बाद खंडी पानी से साफ करे ये रेसिपी यूस करे और डाक सिर्कल्स कम होते हुए देखे ये सूपर सिंपल डियाइवाइस आपकी अंडर आइस को नरिश करेंगे और आप जल्द ही डाक सिर्कल्स कम होते हुए देखेंगे अंटिल नेक्स टाइम स्टे टून और स्टे ग्लाम्रिस